निकाह को लेकर समाचार पत्रों में छपी खबरों का शहर काजी ने खंडन किया है। शहर काजी मुश्ताक अली नदवी ने इस मामले में कहा कि अभी कुछ दिन पहले मस्जिद कमेटी दारुल कज़ा Bhopal और प्रबंधन कमेटी दारुल उलूम ताजुल मस्जिद की मीटिंग हुई थी। यह बिना नतीजे मीटिंग खत्म हुई थी। हमारी तरफ से ऐसा कोई निर्णय नहीं लिया गया था जिसमें सात निकाह होना बताया गया है। हम भी यही चाहते हैं कि जैसे पहले निकाह होते थे ठीक वैसे ही निकाह किए जाए। मस्जिद committee incharge secretary Yasir Arafat ने कहा कि आवाम भी इस मामले को लेकर आवेदन लेकर आई थी कि निकाह जैसे पहले होते थे वैसे ही किए जाए। यासिर अरफात ने भी पूर्व में समाचार पत्रों में छपी सात निकाह की खबर का खंडन किया है। दारुल उलूम ताजुल मस्जिद के अमीर प्रोफेसर हस्सान ने भी शहर काजी की राय से इत्तेफाक रखने की बात कही है। Bhopal से ताहिर खान की रिपोर्ट।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हमारी तरफ से ऐसा कोई ऐलान नहीं है। दारुल उलूम ताइम साइद में जिस तरह निकाह होते थे इंशाअल्लाह वैसे ही निकाह होंगे। अभी हमारे तरफ से कोई ऐलान नहीं है। दारुल उलूम ताइम साइद के ज़िम्मेदार हमारे पास आए थे, हमने उनसे ये बात कही थी कि आपको जो परेशानियाँ बताइए, परेशानी को दूर किया जाएगा और इंशाअल्लाह मशवरे से बात की जाएगी।
आज आवाम के कुछ लोगों ने भी इस बात का यहाँ पे आवेदन दिया है, तो मतलब जो।
हाँ जी, हमारे पास कुछ लोग शहर के भी आज नौजवान हज़रात आए थे, वो हमको मेमोरेंडम लेकर गए हैं। हमने उनको मेमोरेंडम दिया और हमने कहा कि हम इस पर गौर करेंगे और अभी हमारे तरफ से कोई ऐलान नहीं है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।